दोस्तो आप सभी को मारा नमस्कान मैं सुजित कुमार परिडा डारेक्टर ऑफ ग्रीन प्लामेट एक कम्प्रीर सोलर एनोजी सोल्यूशन मैं आज यहां इसलिए आया हूं कि उडिशा में जो 5% बिजिलीका रेट बढ़ गया है उसके रिकारिक आर्टितलाब के साथ पाचि पाउर प्लांट है और दूसरे राच्ये भी हम लोग के पाउर बेडिपेंट रहता है लेकिन फिर भी हमारे उडिशा में अभी लग्डाउम के बार 5% बढ़ गया है क्यूंकि कोईला के स्तर दिरे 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 खतर होता दाता है तो इसी का एक अल्टरनेटिव उपाया मै हम लोग शुरियो चल्फिय उपनेयू सोलार एनर्जी का उपवयवब करके हम अपनि normy का दर कमा सकते हैं य्ए वीचली के वीचन्टे को फट जह कर सकते हैं गाओ में जो drinking water का project हो रहा है जो पानी जो हम छोग के electricity में आखे गाओं के सारे गर में जाता है वो solar का drinking water लगाएंगे क्योंकि renewable energy sun हम लोग के मरते दम तक हमारे पास है सुरिया तो इसी का सुरियों को यस्तमाल करके हम लोग electricity generate करेंगे और उसको हम लोग use करेंगे इसी बजये से हम लोग का क्या होगा इलेक्रिसिटी वील हमको जनेरेट नहीं होगा एलेक्रिसिटी बील हमारा कम हो जाएगा जो 5% का जो electricity bill औरिशा गमेट ने हम लोग का increase करते हैं थ्रोग ग्रेव जो लोग electricity यूज करते हैं वोही लोग भी उनके छत के उपर solar rooftop installation करके उनके दिन टाइम में या डे टाइम में solar से बिजली लेके राद से ग्रिट से बिजली लेके 70% तक electricity bill कम कर सकते हैं हम लोग तो उडिशा गमेट को चालेज नहीं कर सकते हैं कि 5% electricity bill कम करो लेकिन हम लोग solar energy यूज कर सकते हैं इसी के वज़े से हम लोग का जो environment है वो भी clean and clear रहेगा और हम लोग का electricity bill भी कम हो जाएगा यह है alternative renewable energy for electricity दोस्तों साथ मिलकर सुरू करते हैं clean environment and power saving without help of solar energy आओ हाथ मिलाए और आगे बने एंध्यू